हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको दिल्ली के बीचम बीच एक ऐसी जगा एक ऐसा रिल्वेच शेशन दिखाऊंगा जिसे आप देखने के बाद आपको ऐसा लगेगा कि आप लाइक जैसे की काल का शिमला जो टॉय ट्रेंट चलती है उसके रस्ते में जो इस्टेशन पढ़ते है एक उस तरीके का स्टेशन आपको दिल्ली के बीचों बीच मैं दिखाऊंगा यह आप सामने देख सकते हैं यह दोला खुआ की तरफ से जो मैट्रेशन की तरफ से रोड आ रही है और यह देखिए एस्पी मारा गई है दिल्ली का और यह आगे ताज होटल की तरफ जाती यह देखिए आप यह सदार पटेल रेलवे सेशन है और आपको हम दिखाते है रेलवे सेशन यह आप देखिए यह नीचे जाके रेलवे सेशन आता है और चलिए हम नीचे चलते हैं यह रिल्वे सेशन पर फिलाल अभी कोई ट्रेन नहीं रुकती है पहले जो दिली में लोकल ट्रेन चलती है यह मूँ वो रुकती थी पर अभी फिलाल यहां पर कोई ट्रेन नहीं रुकती है आपको पूरी हिली फिलिंग आएगी यहां दे सकते हैं आसपास ही सारे पत्थर है पहाड वाले और आपको ऐसा लगाँिए कालका श्रिमला के रस्ते के स्टेशन पर आ गए हैं यह देखिए आप को मैं दिखात हूं यह हम नीचे बतर रहे हैं यह सीडी आनने में लिए डेखी रेलेवे स्टेशन आगए हैं यह दिखे ि हैं यह लाइन आगे सफदर जंग रिल्वेशेशन की तरफ जाती है वह इसे यह जाती है पटेल लगर की तरफ होते हुए दिली के में जो रेल नाइन है यह दिल्ली के आउटर-उटर से जो ट्रेने निकालनी निचे उतरने के लिए उपर से नीचे उतरने के लिए यह सीडिया बनी हुई है कि आप दे सकते हैं किस तरीके से यह पहाड़ है और लिए ने कहा जाता है कि अरावली के पहाड़ है कहते हैं कि इंदर परस्त अरावली के पहाड़ों पर बसा था तो आप कि इंदर आप देख सकते हैं कि इंदर आप देख सकते हैं तो यह नई दिली से लेकर जो इंडरा गांदी इंडरनेशनल एरपोर्टी थी तक जो वैटर हो जाती है वह यह मैटर उपर से जा रही है और यह बिल्कुल धोला को आप यह सेशन कड़ता है एस्पी महारगोड के मीचे और आप देख सकते हैं किस तरीके के यहां पर पहाड़ है और यह जो सामने आप मलब यह आपको एक सामने एक फ्लाइओवर दिख रहेगा यह यह इंडिया गेट ग्यारा मूर्ती की तरफ जाता है इस पी महारगोड यह और इसके निचे स्टेशन है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर करिए अगर आप ऐसी होल वीडियो देखना चाहते तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब करिए ठीक है दोस्तों अगली वीडियो में फिर आपको कोई अच्छी से जगा दिख रहेंगे है